नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। अभिनंदन, आभार। मित्रों ने कहा कि ईश्वर कहाँ विराजमान है? अरे भाई, हमारे हृदय रूपी मंदिर में ईश्वर विराजमान है। कैसे एहसास करें कि वो हमारे हृदय में विराजमान है? हमें कैसे पता चले? तो श्वासों के आने और जाने के रूप में वो हमेशा अपनी मौजूदगी का एहसास हमें कराता रहता है। श्वास भीतर जा रही है और श्वास बाहर आ रही है, ये प्रमाण है कि परमेश्वर है। इसलिए मित्रों और साथियों, अपने हृदय में विराजमान उस परम शक्तिवान ईश्वर को पहचानो, जानो, मानो नहीं जानो, जानकर मानो, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। है आज आपकी शादी की सालगिरह या फिर आपका जन्मदिन, तो Daati Maharaj की ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, SHANI भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। आपका जन्मदिन है या फिर शादी की सालगिरह है और आप चाहते हैं कि जीवन में व्यर्थ की परेशानी से पीछा छूटे, तो आज के दिन कहीं पर भी गरीब निर्धन लोगों को अपने हाथ से भोजन कराइए और उन्हें वस्त्रों का दान दीजिए। और जीवन में कभी भी उठापटक का सामना करना पड़ रहा हो तो ओम ह्राम ह्रीम ह्राम शा सूर्याय नमः, सूर्य के बीज मंत्र का जाप करिए, सूर्य गायत्री का जाप करिए, आदित्य हृदय स्तोत्र को सुनिए और हर रविवार को श्रद्धानुसार गेहूं का दान किसी गरीब निर्धन जरूरतमंद महिला को दीजिएगा, कष्ट नहीं आएगा। नमो नारायण। और बात करते हैं आज के सुझाव की। मित्रों ने कहा कि पारिवारिक सफलता के लिए, घर में सुख शांति के लिए, घर में बरकत के लिए, घर में बचत के लिए कोई उपाय बताइए Daati Maharaj. मेरे मित्रों और मेरे साथियों, पारिवारिक सफलता के लिए, घर में सुख शांति के लिए, बरकत और बचत के लिए आज के दिन सभी लोग आग्नेय कोण में, आग्नेय कोण में चौमों का शुद्ध गाय के घी का दीपक जलाएगा। रुई कपास की होनी चाहिए। अब आप जला के देखिएगा। दीपक जलाने के बाद एक लौंग ले लीजिएगा और श्रद्धानुसार अपने इष्ट देवता का ध्यान करके अपने ऊपर सात बार उसारिए और उस दीपक में डाल दीजिए, परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। कुछ लोगों ने कहा Daati Maharaj बीपी बढ़ा ऊपर नीचे और हृदय रोग में कुछ परेशानी है, कुछ सलाह दीजिए। डॉक्टर सलाह ज़्यादा देता है भाई, इस मामले में तुरंत डॉक्टर से संपर्क करिए, लेकिन इंतजार करिए, कुछ उपाय जरूर बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आज का पंचांग। ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की द्वितीया, विक्रम संवत 2078, ज्येष्ठ मास की 15 प्रविष्टि, शक संवत 1943, ज्येष्ठ 7 तदनुसार शुक्रवार 28 मई सन 2021, प्रातःकालीन नक्षत्र मूल नक्षत्र चंद्रमा धनु राशि में और प्रातःकालीन लगन वृषभ लगन, लगन में सूर्य शुक्र और राहु, चंद्रमा धनु राशि में, मंगल और बुध मिथुन राशि में, बृहस्पति कुंभ राशि में, SHANI मकर राशि में और केतु वृश्चिक राशि में। यह है ग्रहों का भ्रमण काल। आज का राहु काल प्रातः साढ़े दस बजे लेकर बारह बजे तक। राहु काल के शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, सलाह मेरी और मर्जी आप। अब मैं आपको नक्षत्र विज्ञान की दुनिया में ले चलता हूँ। क्या कहते हैं आपके ग्रह नक्षत्र आपके लिए, मैं बात करूंगा आप सभी के राशिफल की। और सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए आज का गोचर लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। पिछली परेशानी से छुटकारा मिलेगा, बुजुर्गों का साथ मिलेगा, पिता का पूर्ण आशीर्वाद, प्यार और पैसा भी मिलेगा। कारोबारी और नौकरी संबंधी उलझनें दूर होगी, समाज में मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। जैसे कि घर योगायोग है, आज गुजार लायक धन की प्राप्ति भी होगी। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए आज का जो गोचर है वो शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से सफलता का संकेत दे रहा है। परंतु फिर भी एक बहुत जरूरी बात है, अपनी जिम्मेदारी के प्रति सचेत रहना बहुत जरूरी है। अध्यात्म रुझान बड़ा अच्छा है, संत सानिध्य भी मिलेगा, लेकिन जिम्मेदारी के प्रति लापरवाही नहीं। क्या करें, वही अपनी जिम्मेदारियों को पूर्ण करने का प्रयास करें। यह है उपाय आज का। क्या ना करें, व्यर्थ के विवाद में ना पड़े। क्या उपाय करें, तो मेष राशि वालों आज मंगल के बीज मंत्र का जाप करें, बहुत अद्भुत रहेगा। ओम क्राम क्रीम क्रॉम श भौमाय नमः, ये मंगल का बीज मंत्र है। इस मंत्र का जाप करना आज आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों, गणनाओं की बात कर रहा हूं मैं, और गणना है सावधानी का संकेत दे रही, इसलिए बहुत जरूरी है आज मर्यादाओं का पालन करना। सामाजिक दायरा, वैवाहिक दायरा और कानूनी दायरा का उल्लंघन परेशानी में डाल सकता है, चाहे वो नौकरी हो चाहे व्यवसाय। यदि दायरों का पालन नहीं किया तो अपने कार्यों को आप गति नहीं दे पाएंगे। आज अपनों से मतभेद बढ़ेगा। व्यवहार में मधुरता रखना बहुत जरूरी है, अन्यथा नुकसान भी है। परिवार को साथ लेके चलना बहुत जरूरी है। बिना पारिवारिक सलाह के कोई भी मसला आज आप प्रारंभ नहीं करें, अन्यथा नुकसान हो सकता है। वृषभ राशि वालों, यात्रा में कष्ट है, बचना बहुत जरूरी है। घर से आज बाहर कम निकलिएगा। आप विद्यार्थी, आप युवा हैं, शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से बुजुर्गों की बात को मानना बहुत जरूरी है। उनकी आज्ञा का उल्लंघन किया, उल्लंघन किया तो नुकसान है। क्या करें, परिश्रम, लगन, विनम्रता से कार्य करें और जल्दबाजी में कोई काम शुरू नहीं करें तो अच्छा रहेगा। क्या ना करें तो मन में निराशा और कुंठा को नहीं पलने दें, बस खाली प्रयास करें। क्या उपाय करें, आज जरूरतमंद गरीब लोगों को फलों का दान दीजिए और रसीले फल होने चाहिए, बहुत उत्तम लाभ मिलेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए आज का गोचर पूर्ण लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। अपनों का सहयोग मिलेगा और स्वजनों का विशेष सहयोग प्राप्त होने से कैरियर और नौकरी संबंधी मसले हल होंगे और पारिवारिक वातावरण बड़ा बैलेंस रहेगा। धन की कमी दूर होगी, शुभ कर्मों की और मन प्रेरित होगा, शुभ कार्य करने का अवसर मिलेगा। गोचर ये संकेत दे रहा है कि जीवन साथी के साथ आज अच्छा बीतेगा, अच्छा टाइम बीतेगा, आमोद और प्रमोद में समय समय बीतेगा, विलासता में वृद्धि होगी, सुख के साधन उपलब्ध होंगे और साझेदारी के कार्यों में लाभ मिलेगा। क्या करें, बहुत जरूरी है आज अपना आंकलन करना, अपनी ओर देखना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, मन में अस्थिरता नहीं रहेगी। क्या उपाय करें, आज खिचड़ी बना दीजिए, मूंग दाल ज़्यादा और चावल कम हो, और खिचड़ी बनाकर आप चाहे गाय को खिलाइए या जरूरतमंद गरीब लोगों को अपने हाथ से खिलाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमूना बात करते हैं गुलिक काल की, और गुलिक काल में कोई शुभ कार्य आप प्रारंभ कर सकते हैं। और आज का गुलिक काल है प्रातः साढ़े सात बजे लेकर नौ बजे तक। नमूना बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों समय अनुकूल, समय शुभ, लाभदायक और नौकरी का क्षेत्र आज आपके लिए बड़ा अनुकूल रहेगा। बॉस प्रसन्न होगा, कोई नई जिम्मेवारी मिलेगी, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, प्रमोशन हो सकता है, मनोनुकूल स्थानांतरण हो सकता है, या आप प्रशासनिक अफसर है तो कोई नई जिम्मेवारी आपको मिल सकती है। सास के क्षेत्र में विशेष सफलता मिलेगी और कानूनी मसले में आप विजय होंगे। ऋण के लेन देन का लाभ मिलेगा और शत्रु परास्त होगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज का गोचर शुभता का संकेत दे रहा है। आप कलाकार और खिलाड़ी तो लाभ अवश्य मिलेगा। क्या करें, अपनी जिम्मेदारी को पूरा करें। क्या ना करें, आज अपनों के साथ विवाद में नहीं पड़े। क्या उपाय करें, कर्क राशि वालों कच्चे चावल, श्रद्धा अनुसार कच्चे चावल गरीब निर्धन जरूरतमंद विधवा महिला को दान में दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। नमनन और बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों गोचरीय संकेत रहे, काम भी बनेंगे, अपनों का साथ भी मिलेगा, सफलता भी मिलेगी, मनोआवश्यकताओं की पूर्ति भी होगी और सरकार से लाभ मिलेगा, संसानिध्य का अवसर मिलेगा। और जिस तरह के घर योगायोग है, आज उच्च कोटि के व्यक्ति का संपर्क बड़ा ही अनुकूल रहेगा। आप विद्यार्थी, आप युवा हैं तो आज शिक्षा के क्षेत्र में परिश्रम का पूर्ण लाभ प्राप्त होगा। लेकिन नौकरी और व्यवसाय में थोड़ी सी भागदौड़ और परिश्रम जरूर रखना, इस बात का ध्यान रखें। क्या करें, अपनों की सफलता के लिए थोड़ा सा प्रयास बढ़ाइए। क्या ना करें, दूसरों की बातों में ना आए। क्या उपाय करें? आज पक्षियों के लिए दाना और पानी की व्यवस्था करना बड़ा शुभ रहेगा। गेहूं का दलिया पक्षियों को डालिए, थोड़ा सा पानी की व्यवस्था करेंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के लिए गोचर प्रतिकूलता का संकेत दे रहा है। आज धन हानि की प्रबल संभावना है, बचना होगा। और धन हानि होने में आपकी कार्यशैली और आपकी वाणी का बड़ा सहयोग रहेगा, इसलिए वाणी में संयम रखें और कार्य कार्यशैली में सतर्क सकारात्मक विचार रखना बहुत जरूरी है। परिवार में परेशानी है, आवास संबंधी समस्या है और माता पक्ष पक्ष को लेकर आज तलखी की संभावना नजर आई, बचिए। मित्र और परिजन स्वार्थी सिद्ध होंगे भाई। मानसिक तनाव है और कार्य में अवरोध भी है। विद्यार्थी युवाओं के लिए आज का गोचर सावधानी का संकेत दे रहा है। क्या करें? बहुत जरूरी सामाजिक व्यवस्थाओं को साथ लेके चलना, परीक्षा ध्यान रखना, सामाजिक व्यवस्थाओं का पालन करना बहुत जरूरी, अन्यथा परेशानी बढ़ सकती है। क्या ना करें? किसी बाहरी व्यक्ति के बहकावे में नहीं आए। क्या उपाय करें? कन्या राशि वालों, श्रद्धा अनुसार साबुत मूंग किसी गरीब निर्धन महिला को दान में दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं आज की यात्रा की। आज पूर्व दिशा की यात्रा कारोबार की दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय रहेगी। और आज के दिन दही खाकर यात्रा पे जाए तो यात्रा में कष्ट कम आएंगे। मित्रों और साथियों, किसी भी दिशा में यात्रा करें, लेकिन आज यात्रा से निकलने से पूर्व घर से जब बाहर निकले तो सबसे पहले सात कदम पूर्व दिशा में चलें, तब राइट टर्न लेकर इष्ट देव का ध्यान करके जिस दिशा में यात्रा करना आप उधर चले जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों, समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। प्रियजनों से मिलने का अवसर प्राप्त और घर में कोई शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। कारोबार में उन्नति के अवसर, नौकरी में सफलता और बॉस प्रसन्न और सहकर्मियों का साथ अच्छा रहेगा। और आज उन्नति के अवसर प्राप्त हो सकते हैं, तनख्वाह बढ़ सकती है, इंक्रीमेंट हो सकता है, नई जिम्मेवारी मिल सकती है। जिस तरह की गहरे योगायोग है, सफलता और धन लाभ है। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। क्या करें? पारिवारिक कोई मांगलिक और शुभ कार्य है तो उनमें साथ दीजिए। क्या ना करें? पारिवारिक कार्यों में नुक्ताचीनी नहीं करें। क्या उपाय करें? ऋतु फल जो इस सीजनल फल है तुला राशि वालों, वो विधवाओं को दान देना आपके लिए आज बड़ा शुभ रहेगा। नमन। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि लोग गोचर ये संकेत दे रहा है कि परेशानी से मुक्ति मिलेगी, परिवार का साथ मिलेगा और पारिवारिक समन्वय अच्छा रहेगा, धन संबंधी मसले हल होंगे। लेकिन ये सारे काम अच्छे तब होंगे जब आपकी वाणी में मधुरता बनाए रखेंगे। प्रत्येक कार्य में सफलता है, बस वाणी में मधुरता और खर्चों पर अंकुश। भागदौड़ परिश्रम का लाभ मिलेगा। पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने में आप सफल होंगे। और आप विद्यार्थी युवा है तो शिक्षा के क्षेत्र में थोड़ा सा प्रयास करना होगा। क्या करें? कार्य क्षेत्र में सजग रहें। क्या ना करें? अनावश्यक पूंजी निवेश नहीं करें। आज क्या उपाय करें? आज मंगल गायत्री का जाप करना बड़ा शुभ रहेगा। वृश्चिक राशि वालों, मंगल गायत्री या फिर ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करेंगे तो कष्ट कम आएगा। नमनानु बात करते हैं धनुराशि। धनुराशि वालों, सितारे लाभ का संकेत दे रहे हैं, कष्टों से छुटकारा मिलेगा, मनोनुकूल आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, मनोनुकूल कार्य बनेंगे, सरकार से लाभ। आप नौकरी में हैं या प्रशासनिक अफसर हैं या उच्च पदों पर विराजमान है तो खुशियों का संकेत नजर आ रहा है। भाग्य आपके पक्ष में कर, कर ले रहा है, कार्य पूर्ण होंगे, उत्साहवर्धक समाचार प्राप्त होंगे, व्यर्थ की उलझने और वाद विवाद से पीछा छुड़ेगा। समय पूरी तरह से आपके पक्ष में है, इसका लाभ उठाना चाहिए। पारिवारिक जीवन सुखद और अनुकूल रहेगा। विद्यार्थी और युवाओं को अपने कार्य में सफलता अवश्य मिलेगी। क्या करें, बहुत जरूरी है अपनों की सुनना, अपनों के साथ बैठना, उनकी आवश्यकताओं पर ध्यान देना आज के दिन। क्या ना करें, दूसरों के कार्य में दखल अंदाजी नहीं करें। क्या उपाय करें, श्रद्धानुसार साबुत हल्दी किसी मंदिर में या किसी गरीब सुहागन स्त्री को दान में दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों सितारे ये संकेत दे रहे हैं कि परेशानियां हैं, बिना वजह अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और आज वाहन को सावधानी से चलाना होना, चोट की प्रबल संभावना है। नशा नहीं करें, लोगों पर अंधा विश्वास नहीं करें, कान के कच्चे नहीं रहे और जमीन जायदाद की कोई विवादित सौदा है तो आज के दिन सौदा करने से बचना बहुत जरूरी। व्यवसायिक गतिविधियों में रुकावट है, इसलिए सावधानी अपेक्षित है, लेकिन धन मिलेगा, रुके हुए काम भी बनेंगे। थोड़ा सा धैर्य और संयम से काम करिएगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज का गोचर सावधानी का संकेत दे रहा है। क्या करें, बहुत जरूरी। आप चाहते हैं कि सफलता मिले तो पारिवारिक सदस्य, रिश्तेदार और मित्रों के साथ वाणी और संबंध में थोड़ी सी मधुरता रखिए। क्या ना करें, अहंकार को बढ़ने नहीं दें। क्या करें मकर राशि वालों, आज ओम ह्रीं सूर्यपुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः इस मंत्र का जाप करिए। श्रद्धानुसार इस मंत्र का जाप करेगा, सारे कष्ट मिटेंगे। नमनानु बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, कारोबारी समस्याओं का समाधान मिलेगा और कारोबार में धन लाभ की प्राप्ति होगी, नौकरी में अनुकूलता है। आप प्रशासनिक अफसर हैं, आप राजनेता हैं, आप फौज में हैं, आप पुलिस में हैं और बड़े ऊंचे पदों पर विराजमान हैं, तो कुछ अच्छा करने का अवसर मिलेगा। कोई विशेष कार्य, कोई वार्ता में आप सफलता हासिल करेंगे और आर्थिक लाभ होगा। ननियाल पक्ष, ददियाल पक्ष और ससुराल पक्ष, तीनों पक्ष से आज पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। कार्य क्षेत्र और प्रतियोगिता में आप विजय होंगे और मान सम्मान भी बढ़ेगा। क्या करें, स्वप्रयास से कार्य सिद्ध करें। क्या ना करें, किसी का अपमान नहीं करें। क्या उपाय करें, गरीब कन्याओं को आज कोई नमकीन चीज दान दीजिए, चाहे भोजन कराइएगा, कि भोजन नमकीन ही होता भाई, लेकिन नमकीन चीज दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों ग्रह गोचर शुभ सितारों का शुभ संकेत, रुके हुए सरकारी कार्य संपन्न होंगे और जो आपका काम करने की शैली है, जो आपका संपर्क सूत्र है, जनसंपर्क के माध्यम से आजीविका और व्यापार में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, धन लाभ मिलेगा, धार्मिक कार्य में रुचि बढ़ेगी और गोचर ये संकेत दे रहा है कि नौकरी और व्यवसाय में अनुकूल परिस्थितियां उत्पन्न होगी और लाभ भी मिलेगा। आप विद्यार्थी, आप युवा हैं तो सफलता का पूर्ण संकेत नजर आ रहा है। क्या करें, आज जल में मिश्री मिलाकर भगवान शिव के शिवलिंग पर अभिषेक करिएगा, कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। कुछ मित्रों ने कहा था कि हम दवा तो ले रहे हैं लेकिन हृदय संबंधी कोई परेशानी है तो क्या पूजा करें, क्या उपाय करें। तो भाई डॉक्टर की दवा में लापरवाही मत, इलाज में कोई लापरवाही मत करना। और शनिवार के दिन अभिजीत मुहूर्त में बारह मुखी रुद्राक्ष के पांच दाने लाल धागे में पिरोकर अपने गले में धार्य करिएगा। ये अद्भुत है, दवा भी काम करेगी और बीमारी से पीछा छूटेगा। डॉक्टर को बीमारी पूरी तरह समझ में आएगी। अद्भुत है, करके देखिएगा। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। लेकिन मेरा निवेदन कि सेकंड ओपिनियन का अधिकार आप ही का है, आप ही का रहेगा। नमो नारायण। इन तीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित-, जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं। मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु MAHARAJ जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गौ माता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गौ माता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, मेरी गौ माता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गौ माता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में Daati Maharaj आज की सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा पे ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा कर रहा हूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं। मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए, पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, SHANI भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि SHANI भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, Daati Maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।